हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत बहुत ही खूबसूरत इंडोर प्लांट्स के साथ, और यहाँ पर सिल्वर डस्ट कितना खूबसूरत लग रहा है। सारे इंडोर प्लांट्स की ग्रोथ बहुत अच्छे से होने लगी है फ्रेंड्स। और आज जो वीडियो मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, जिस प्लांट के बारे में मैं आपसे बात करने वाली हूँ, वो बहुत ही खूबसूरत Indoor plant के रूप में लगाया जाता है। और जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, आज हम इसी प्लांट के ऊपर बात करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखें और पसंद आए तो like, share और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ये जो प्लांट आप देख रहे हैं वो ड्रेसिना की एक वैरायटी है, Dracaena Reflexa के नाम से जानते हैं। और इसका जो कॉमन नाम है वो Song of India है और अपने ब्यूटीफुल फोलियर्स के लिए ये प्लांट जाना जाता है। वैसे तो ड्रेसिना में बहुत सारी वैरायटी आपको देखने को मिलेगी, लेकिन जो सबसे खूबसूरत वैरायटी है वो Song of India है फ्रेंड्स। यही वाली वैरायटी बहुत ही सुंदर लगती है ड्रेसिना की और बहुत इजी टू ग्रो प्लांट होता है। कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है ये प्लांट और मल्टीप्लाई करके भी इसे ग्रो किया जाता है। इसके नीचे से नए नए प्लांट्स निकलते रहते हैं, उसको आप डिवाइड करके आप दूसरे गमले में शिफ्ट कर सकते हैं तो आपका नया प्लांट रेडी हो जाएगा। और इसका जो ग्रोइंग पीरियड होता है वो स्प्रिंग सीजन से लेके रेनी सीजन तक बहुत अच्छे से इसमें ग्रोथ चलती है। तो इसी समय आप इसकी कटिंग ग्रो करें स्प्रिंग सीजन में या फिर रेनी सीजन में, तो बहुत इजीली ये प्रोपोगेट हो जाता है कटिंग से। मैंने जब इसे प्रून किया था तो मैंने इसकी कटिंग भी लगाई थी। मैं अभी आपको शो कराऊंगी वो कटिंग मेरा रेडी हुआ है कि नहीं। और देखिए कितना खूबसूरत पत्तों वाला प्लांट होता है ये। इसके पत्तों का वेरिएशन देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर है ये, येलो और ग्रीन का कॉम्बिनेशन। और जो पुराने पत्ते हो जाते हैं वो वाइट हो जाते हैं, वाइट ग्रीन का कॉम्बिनेशन में हो जाते हैं नीचे के जो पत्ते होते हैं वो। और जो ख़राब पत्ते हैं उसको आप रिमूव करते रहिए। और ज़्यादा इसको केयर की ज़रूरत नहीं होती है, ना ही ज़्यादा इसको खाद की ज़रूरत होती है। साल में आप दो बार इसमें फर्टिलाइज़र दे दीजिए, स्प्रिंग सीजन में दे दीजिए और अक्टूबर नवंबर के महीने में दे दीजिए, तो आपका प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा। और जैसे दूसरे प्लांट्स को हम लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हैं तो महीने में एक बार इसमें भी आप दे दीजिए। और ये Indoor plant के रूप में जाना जाता है ये प्लांट, तो ऐसे जगह में इसको रखिए जहाँ ब्राइट लाइट आती हो या फिर सुबह की एक आध घंटे की सनलाइट या शाम की सनलाइट मिल जाए, तब भी यह प्लांट बहुत अच्छे से चल जाता है। तो लोकेशन की बात हो गई, अब बात करते हैं वाटरिंग की। तो इसको ओवर वाटरिंग पसंद नहीं, क्योंकि ये कम सनलाइट वाला प्लांट होता है तो जल्दी से इसकी मिट्टी सूखती भी नहीं है फ्रेंड्स। तो आप जब भी इसमें पानी डालें तो देख कर डालें, नमी भले बने रहे लेकिन ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं, नहीं तो रूट रॉट हो जाता है। और देखिए इस तरह से यदि आप घना बनाना है आपको प्लांट को तो इस तरह से पिंच कर दीजिए, कट कर दीजिए टीप को, तो आपके नए नए साइड से दो तीन नए ब्रांच निकलेंगे और आपका पौधा घना बनेगा। और यहाँ पर देखिए ये वाला जो प्लांट है उसको मैंने कट किया था और इसी की कटिंग मैंने ग्रो कर दी थी वापस से गमले में ही। और ये जो प्लांट आप देख रहे हैं वो मेरा दो साल पुराना प्लांट है। दो साल पहले मैंने इसे अपने गार्डन में ऐड किया था। जब मैं इसे लेके आई थी तो सिक्सटी रुपीज़ में मुझे मिला था और दो तीन प्लांट लगे हुए थे जिसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, डिवाइड कर दिया और दो गमले में लगा दिया था फ्रेंड्स। एक गमला ये है और एक गमला मिट्टी का है। तो चलिए देखते हैं कटिंग्स मैंने लगाई थी वो ग्रो हुई है कि नहीं। यहीं पर दो कटिंग मैंने लगाई थी और ये देखिए फ्रेंड्स, एक को मैं निकालती हूँ और एक तो बिल्कुल ग्रो हो ही गया है क्योंकि उसके पत्ते निकल रहे हैं बहुत अच्छे से। और ये देखिए इसमें भी रूट्स बन गए हैं, देख रहे हैं ये, ये देखिए इस तरह से बहुत इजीली इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। दो महीने में आप, अधिक से अधिक दो महीने लगते हैं इसकी कटिंग को ग्रो होने में, एक से दो महीने में रेडी हो जाता है इसकी कटिंग। तो ज़रूर इस प्लांट को लगाइए, बहुत ही सुंदर लुक देता है हमारे गार्डन को। और पानी से स्प्रे ज़रूर कर, करते रहिए इनके पत्तों को, सप्ताह में एक बार। धूल वगैरह जम जाते हैं उसको आप हटाते रहिए, ख़राब पत्ते हैं उनको हटाते रहिए। और इंसेक्ट का अटैक तो नहीं होता, लेकिन फिर भी प्रिकॉशन के रूप में आप इसमें नीम ऑयल का स्प्रे महीने में एक बार करते रहिए तो आपका प्लांट हेल्दी बना रहेगा और बहुत ही सुंदर लगेगा। और देखिए बहुत खूबसूरत लगता है इस प्लांट को। आप इंडोर भी रख सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा बाहर निकालना पड़ेगा फ्रेंड्स। सप्ताह में एक बार थोड़ी सी रोशनी ज़रूरी होती है। और यदि इंडोर रखते हैं तो ट्यूब लाइट के नीचे आप रख सकते हैं जहाँ लाइट अच्छे से आती हो, लेकिन हमेशा के लिए नहीं रख सकते, आपको बाहर निकालना ही होगा। इनडायरेक्ट जहाँ पर सनलाइट मिलती है सूरज की, वहाँ पर। और देखिए बहुत सारे ड्रेसिना की वैरायटी है। अभी आपने देखा वो ड्रेसिना मार्जिनाटा था और यहाँ पर देख रहे हैं ये भी एक ड्रेसिना की ही वैरायटी है। इसको देखिए मैंने पिंच किया था, यहाँ से कट कर दिया था और उसको कटिंग लगा दिया है मैंने, टेरिस पे है, वो भी ग्रो हो गया है उसकी इसकी कटिंग। और साइड से देखिए चार नए ब्रांच निकल रहे हैं। तो आज की वीडियो में यही शेयर करना था। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.